नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक ऐसी डिश जिसे आप मिनटों में बना लेंगे और ब्रेकफास्ट में या फिर शाम की चाय के साथ अपने घर वालों को सर्व करके उन्हें सरप्राइज़ कर पाएँगे। तो बिना देर किए हुए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। आज हम बनाने जा रहे हैं अप्पे। अप्पे बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिए है लगभग आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा सूजी। अब हम इसे भिगा देंगे। हमें इसे पतला घोल नहीं बनाना है, सिर्फ इसे भिगोना है। जब सूजी भीग जाए तो इसमें नमक स्वाद के हिसाब से और लाल मिर्च या फिर आप हरी मिर्च भी डाल सकते हैं, वो भी स्वाद के हिसाब से ही आपको डालनी है। आप इसमें मशरूम, प्याज, धनिया, पनीर, उबले हुए आलू कुछ भी डाल के इसकी स्टफिंग क्रिएट करके इसको बना सकते हैं। हम यहाँ पर आपको सिर्फ प्लेन अप्पा बनाना बता रहे हैं। हमने इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। अब ये है अप्पे स्टैंड, ये आपको मार्केट में कहीं से भी आसानी से मिल जाएगा। अब हम इसकी करने जा रहे हैं ग्रीसिंग। गीला नहीं होना चाहिए, इस बात का ख्याल रखिएगा। बहुत कम ऑयल में अप्पे बन जाते हैं। आप देख सकते हैं बहुत ही बहुत ही कम तेल हमने यहाँ पर लिया है और इसकी हमने ग्रीसिंग कर ली है। अब बारी है कि हम बैटर को फाइनल टच दे दें। जो बैटर हमने तैयार किया है उसको हम कैसे तैयार करेंगे फाइनल टच देने के लिए। जब आपने ये लगभग पाँच मिनट के लिए ये रख लिया हो तो आपको थोड़ा सा इसमें इनो डालना है। इनो जैसे डालें उसके ऊपर पानी डालें और फ़ौरन इस मिक्सचर को चला दें। एक ही डायरेक्शन में फेंटिएगा, धीरे धीरे करके आपको उसको पानी डालना है। ध्यान रहे आपका घोल पतला नहीं होना चाहिए, नहीं तो जो अप्पे हैं वो क्रंची नहीं बनेंगे। अब आपको इन सांचों में इसे भर देना है, लेकिन आपको इसे पूरा नहीं भरना है क्योंकि हमने इसमें इनो डाला है और जब ये पकेंगे तो ये फूलने लगेंगे। तो ये हमने सारा इसमें आप देख सकते हैं पूरी कटोरी खाली हो चुकी है। हमारा अंदाज़ा एकदम सही था। सात अप्पे बनेंगे लगभग आधे कटोरी से ज़्यादा अगर आप सूजी लेते हैं तो इनो डालने के बाद। अब हमने धीमी आंच पर इसको रख दिया है और पहले हमने थोड़ी देर पकाया और उसके बाद हमने इसे किसी भी आप प्लेट से भी ढक सकते हो और हमने इसे थोड़ी देर के लिए पकाया। अगर आप तेज़ आंच पे पकाते हैं तो एक मिनट, और अगर आप स्लो आंच पर पकाते हैं तो दो मिनट में अप्पे एक साइड से पकेंगे। अगर आप अच्छे से ग्रीसिंग करते हैं तो आप देखिए ये आसानी से ही मूव हो जाते हैं, आपको उसमें ज़्यादा मेहनत नहीं लगानी पड़ती है, पलटना इन्हें आसान हो जाता है।
एक साइड से हमने इन्हें सेक लिया है, अब दूसरी साइड से भी हम सेक रहे हैं। ध्यान रहे, अगर आप तेज़ आंच पे पकाते हैं तो एक मिनट और अगर आप धीमी आंच पे पकाते हैं तो दो मिनट इन्हें पकने में लगेंगे। तो देखिए, बनकर तैयार हैं हमारे शानदार अप्पे। आप इन्हें ब्रेकफास्ट में सांभर के साथ, चटनी के साथ या फिर कोई भी आपके सॉस हो उसके साथ खा सकते हैं। हमने इसे सर्व किया है पुदीने की चटनी के साथ। अगली वीडियो तक के लिए नमस्कार।